नाउ स्टूडेंट्स देखिए ये आपका इस तरीके से क्वेश्चन आया हुआ है बोर्ड एग्जामिनेशन में, कह रहा है solve the following pair of equation graphically, है ना स्टूडेंट्स। अब ध्यान से चेक करिए, देखिए पहले हम लोग फर्स्ट इक्वेशन लेंगे बच्चों, यहाँ पर आपका two x plus three y is equals to twelve, है ना। एंड जो सेकेंड इक्वेशन है यहाँ पर स्टूडेंट्स अगर आप देखोगे, ठीक, तो जो आपकी सेकेंड इक्वेशन है वो है आपकी x minus y is equals to one, ठीक। नाउ अब देखिए वैल्यू रखिए यहाँ पर, तो अगर आप वैल्यू रखोगे यहाँ पर और x और y, पहले फर्स्ट वाले को सॉल्व करते हैं। चलिए बताइए स्टूडेंट्स, इसमें x की जगह हम क्या पुट करेंगे, बताइए क्या चाहते हो आप, जीरो कर दें बच्चों, बताइए x की जगह जीरो तो y कितना आ जाएगा बेटा, चेक कर लो, टू इंटू जीरो तो three y is equals to twelve, तो y is equals to four यहां से आ जाएगा, ठीक। और इसी तरीके से अगर आप y की वैल्यू बच्चों जीरो पुट करेंगे यहाँ पर, या y की वैल्यू आप टू पुट कर दो ज्यादा अच्छा है। Y की वैल्यू अगर आप टू पुट करोगे तो छोटा नंबर आएगा ना, आराम से बन जाएगा। थ्री टू जा सिक्स, सिक्स उधर जाएगा, ट्वेल्व माइनस सिक्स सिक्स है ना, मैं दिखा देता हूँ, two x plus three into two is equals to twelve, तो यहां से आएगा two x is equals to, is equals to नहीं, प्लस थ्री टू जा सिक्स उधर जाएगा, so twelve minus six six, और यहां से x is equals to three आपका निकल के आ जाएगा। सो x की वैल्यू आपकी थ्री यहां से हो गई, तो zero comma four and three comma two are the points, ठीक। यहां से हो गया आपके पास zero comma four and three comma two आपका यहां से आ गया, चेक कर लीजिए, yes zero comma two. Now x की वैल्यू जीरो और y की वैल्यू आपकी टू है ना, जीरो कॉमा टू यही तो है ना भाई, x कोऑर्डिनेट जीरो तो Y axis पे आएगा, ये जीरो कॉमा टू हो गया आपका। और इसी तरीके से three comma two, so x पे थ्री और y पे टू, ये इस तरीके से। बच्चों कुछ प्रॉब्लम हो रही है क्या? ओहो I am very sorry, I am very sorry, देख रहे हो मैं कहां बना रहा हूं, ठीक है चलो जीरो कॉमा फोर है, जीरो कॉमा फोर है ना, तो जीरो कॉमा फोर यानी कि Y axis पे फोर यूनिट्स पे हमें जाना है। एक्स कोऑर्डिनेट जीरो तो Y axis पे आएगा, तो जीरो कॉमा फोर यहां पर ये इस तरीके से आएगा। इसके बाद थ्री कॉमा टू, तो एक्स पे थ्री और वाई पे टू, तो ये इस तरीके से आएगा। बहुत अच्छा, मेरे ख्याल से आपको ग्राफ पेपर शायद दिख नहीं रहा होगा ना, मैं इसको थोड़ा सा बच्चों लार्ज कर लेता हूँ, एक सेकेंड जरा, बहुत अच्छा आपको दिख नहीं रहा होगा, वन सेकेंड। तो ध्यान दें जीरो कॉमा फोर, तो जीरो कॉमा फोर आपका यहाँ आएगा, ठीक। थ्री कॉमा टू, तो एक्स पे थ्री और वाई पे टू आपका यहाँ पर इस तरीके से आएगा, ठीक। अब इसको हम इस तरीके से ज्वाइन कर देंगे, ये देखिए इस तरीके से। तो ये आपकी लाइन है, लाइन की इक्वेशन लिखेंगे स्टूडेंट्स। इस लाइन की इक्वेशन क्या है, two x plus three y is equal to twelve, है ना। So two x plus three y is equals to twelve यहां पर हमने लिख दिया।
इसी तरीके से सेकंड इक्वेशन है आपके पास, यहाँ पर देखिए x और y, तो x की वैल्यू अगर आप जीरो पुट करोगे सो माइनस वाई, क्योंकि x की value zero minus y is equal to one, यानी कि zero minus y minus y is equal to one, और माइनस उधर जाएगा तो y की वैल्यू आपकी माइनस वन यहाँ से आ जाएगी। ठीक, इसके बाद अगर आप y की वैल्यू जीरो पुट करेंगे, ठीक है, ध्यान दें स्टूडेंट्स, देखिए y की वैल्यू अगर आप जीरो रखोगे तो x माइनस वाई की, y की जगह आपने जीरो रखा तो x की वैल्यू जीरो, ये x माइनस जीरो x और x is equal to one आपका आ जाएगा। यहाँ से this implies x is equal to one. Now zero comma minus one points आपको क्या मिल रहे हैं यहाँ से, जीरो कॉमा माइनस वन, ये देखिए x की वैल्यू जीरो, y की माइनस वन एंड x की वन और y की जीरो। ठीक, बना लीजिए zero comma minus one, x पे जीरो और y पे minus one, zero comma minus one ये वाला पॉइंट है। ठीक, वन कॉमा जीरो, ठीक, तो x पे वन y पे जीरो, इस तरीके से ये वाला पॉइंट है। अब इन दोनों को अगर हम ज्वाइन करेंगे स्टूडेंट्स तो ये इस तरीके से पास होगा। और ये वाली जो लाइन है रेड कलर वाली, इसकी इक्वेशन क्या है आपके पास, इसकी इक्वेशन है x minus y is equal to one. ठीक, क्या इक्वेशन है इसकी, x minus y is equal to one यहां से है। ठीक, नाउ अब देखिए उसने आपसे क्या बोला, find the area of the region bounded by the two lines, यानी कि ब्लू वाली लाइन, ये वाली और ये वाली, है ना, है ना, bounded by two lines representing the above equation and Y axis. अब सुनो बच्चों, Y axis की जगह वो आपको x is equal to zero भी बोल सकता था। x is equal to zero ही क्या होता है, Y axis. जिसको नहीं पता सुन लो ध्यान से, x is equal to zero ही क्या हो सकता है, Y axis होता है, हो नहीं सकता, होता है। तो क्या पता वो आपको एग्जाम में तीन इक्वेशंस देता, एक, दो और थर्ड वाली आपको यहां पर बाउंडेड बाय Y axis ना बोल के आपको बोलता एंड, एंड ये ना देकर आपको x is equal to zero दे देता। तो समझ जाना, फर्स्ट लाइन की इक्वेशन, सेकंड लाइन की इक्वेशन और x is equal to zero है यहां पर। x is equal to zero ही आपका Y axis है। तो ध्यान दें स्टूडेंट्स यहां से। अच्छा एक चीज और, ठीक है, अब देखो जरा बच्चों, ये वाले पॉइंट का नाम मैंने ए रखा और इसके कोऑर्डिनेट है थ्री कॉमा टू। ये वाले पॉइंट का नाम मैंने बी रखा और बी पॉइंट के कोऑर्डिनेट है जीरो कॉमा फोर और ये वाले पॉइंट के कोऑर्डिनेट हैं आपके सी, इसका नाम रखा जीरो कॉमा माइनस वन, इसके हैं कोऑर्डिनेट। अब जरा ध्यान दें, अब जरा ध्यान दें बच्चों, ये ब्लू वाली लाइन, रेड वाली लाइन और Y-axis से बाउंडेड रीजन जो है वो आपको ये दिखाई पड़ रहा है। ये देखिए, ये वाला ब्लू वाली लाइन और फिर रेड वाली लाइन ये रही एंड Y-axis का पोर्शन ये रहा। देखो पूरा ये Y-axis है तो हम इतना पोर्शन यहां से लेंगे बी से सी तक ये वाला। ओके, अब हम क्या करेंगे, ट्राइंगल एबीसी का एरिया निकालेंगे। वो आपसे ये भी बोल सकता था find the vertices of the triangle, तो वर्टिसेस पूछता तो पॉइंट ए के vertex three comma two, point B के वर्टेक्स जीरो कॉमा फोर और पॉइंट सी के वर्टेक्स हो गए जीरो कॉमा माइनस वन। तो वर्टिसेस के कोऑर्डिनेट भी आपसे पूछ सकता था, ठीक। तो अब अगर आप ध्यान से चेक करोगे बच्चों तो हमें एक तरीके से एरिया ऑफ ट्राइंगल एबीसी निकालना है, क्योंकि ABC bounded by this line, this line and Y axis है। तो area of triangle ABC is equals to half into base into height. Base कितना है, अब ध्यान दें स्टूडेंट्स, बेस बीसी हो जाएगा और हाइट क्या हो जाएगी, ए से परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे सामने, तो ए से हमने यहां परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है ना, ए एम। सॉल्व कर लीजिए, one upon two into base B C, B से सी तक की लेंथ, यस बताइए बच्चों, बी से सी तक की लेंथ बताइए कितनी है, हाँ बताइए कितनी लेंगे बताइए, फोर। क्यों, बी से सी तक की लेंथ तो फाइव है ना, कि बी से सी तक ये ओरिजिन तक फोर्थ यूनिट तो यही हो गया और वन यूनिट ये हो गया। कुछ बच्चे क्या करेंगे, ये प्लस का फोर देखेंगे और यहाँ माइनस का वन देख के थ्री कर देंगे, रॉन्ग हो जाएगा। आपको टोटल सेक्शंस काउंट करने, तो टोटल सेक्शन फोर से लेके जीरो तक फोर ये हो गया, और ओरिजिन, ये ओरिजिन है आपका यहाँ पर, ये जीरो वाला पॉइंट है ओरिजिन, जीरो से माइनस वन तक वन सेक्शन ये हो गया, one unit, two unit, three unit, four unit, five unit. तो बीसी का लेंथ हो गया आपका फाइव यूनिट इंटू हाइट क्या हो गई, ए एम की लेंथ कितनी है, यहां से देख लीजिए ए एम की लेंथ कितनी है थ्री, क्योंकि ए एम की लेंथ क्या होगी, यहां से देख लो one unit, two unit, three unit तो होगी ये इस तरीके से। और ए का अगर आप एब्सिसा देखोगे यानी कि एक्स कोऑर्डिनेट थ्री है, तो यहां से यहां तक की डिस्टेंस, भाई एब्सिसा या एक्स कोऑर्डिनेट क्या होता है, X coordinate is the distance from Y axis, तो वाई एक्सिस से डिस्टेंस कितनी है थ्री है, तो ये लेंथ जो है ए एम आपकी थ्री यूनिट हो जाएगी। आप यहां से भी देख सकते हो one unit, two unit, three unit, ठीक। तो यहां पे थ्री, अब यहां से आप सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और divided by two, so the answer is seven point five square units, है ना, स्क्वायर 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 यूनिट्स आपको लिखना है यहाँ पर, करेक्ट। तो मेरे ख्याल से आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। Seven point five is the final answer here, okay. And the area is, area को मैं और यहाँ पर येलो कलर से शेड कर दे रहा हूं आपके लिए। ये देखिए इस तरीके से ये वाला एरिया हमने निकाल लिया है। बताइए कोई डाउट है स्टूडेंट्स, बोलिए क्या कोई डाउट है किसी स्टूडेंट को, बताइए।